StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
NSA ajit doval साहब ने ब्लास्ट किया है चाइना और पाकिस्तान के खिलाफ against terror funding in first ever meeting जो कि इंडिया होस्ट कर रहा है इंडिया और सेंट्रल एशिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की। तो 6 दिसंबर को यानी कल और आज अगर आप देखेंगे सेंट्रल एशिया की जो कंट्रीज हैं हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग चल रही है। ajit doval साहब उसको होस्ट कर रहे हैं। बहुत सारे मुद्दों पर चर्चा की जानी है जिसमें मेजरली अफगानिस्तान एक बहुत बड़ा मुद्दा है, बट उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इशू किया है ajit doval साहब ने और उसके बारे में आज आप बात करेंगे। और ये रिस्पेक्ट में है with terror funding and other issues related to Pakistan and China. तो ऐसा क्या हुआ है इसके बारे में जरा हम बात करते हैं। तो पहली तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि इंडिया और सेंट्रल एशिया के रिलेशंस आप खुद ही देखें इतने इंपॉर्टेंट है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज के जितने भी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं वो असेंबल हो रहे हैं इंडिया में for this important strategic meeting, जिससे ऑब्वियसली पाकिस्तान और चाइना नर्वस होंगे ही होंगे because all of them they share border with the Central Asian countries. तो कौन सी ये कंट्रीज हैं, क्या इंडिया का इनके साथ इक्वेशन है, हर कंट्रीज के साथ कैसी रिलेशनशिप है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे और क्या महत्व है इंडिया का सेंट्रल एशिया के लिए और वाइसा वर्सा ये गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप के बियॉन्ड जाता है। तो in a first ever meeting which is held in India, ajit doval साहब ने बोला कि फाइनेंशियल एड जो प्रोवाइड करता है countries like Pakistan and China to terror groups, यही इनकी लाइफ ब्लड है। और पूरे विश्व में होने वाले टेररिज्म का सबसे बड़ा जो मेन कारण या जो मेन स्रोत है अगर आप देखें जिससे ये चल रहा है वो है फंडिंग, टेरर फंडिंग, चाहे वो ड्रग ट्रैफिकिंग से आती हो, प्रोस्टिट्यूशन से आती हो, ह्यूमन ट्रैफिकिंग से आती हो, या फिर इलेजिटिमेट तरीके से जो गबन होता है पैसों का या जो एक तरीके से हवाला ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो उसके बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा हुई और इस पे एक जॉइंट कम्युनिकेट अगर आप देखेंगे और जॉइंट कम्युनिकेशन और एक डॉक्यूमेंट भी रिलीज किया जाएगा। तो national security adviser ajit doval साहब ने पहली बार इस मीटिंग को होस्ट किया है इंडिया में और आप देखेंगे मंडे से ये चालू हुई है, मंडे ट्यूसडे कोई मीटिंग थी। पहली बार ऐसा हो रहा है कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान के जो एनएसएज हैं वो दिल्ली में होंगे for this very high level security meeting with the national security adviser. और फोकस रहेगा अफगानिस्तान में पीस एंड सिक्योरिटी और राइजिंग थ्रेट ऑफ टेररिज्म। जैसा आप देख रहे हैं तालिबान भी कुछ ना कुछ इशू क्रिएट कर रहा है, फिर तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान भी उन्होंने जंग डिक्लेयर कर दी है पाकिस्तान के ऊपर। तो अगर पाकिस्तान डिस्टेबलाइज रहेगा तो अफगानिस्तान पे उसका इफेक्ट दिखेगा और अगर अफगानिस्तान डिस्टेबलाइज्ड है उसका इफेक्ट सेंट्रल एशिया और इंडिया पे भी पड़ेगा। तो इसके बारे में जो है इस मीटिंग में चर्चा हो रही है। तो इसको आगे ले जाने से पहले आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि टेंथ ऑफ दिसंबर तक हम लोग LIVE FOUNDATION BATCH 9 जो है उसके एनरोलमेंट हमने ओपन रखे हुए हैं। तो अभी भी अगर आप वेट कर रहे हैं, ज्योग्राफी की क्लासेस चल रही हैं, मैं उसमें फिजिकल ज्योग्राफी के बाद इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी आपको पढ़ाऊंगा। तो अगर आप भी इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ना चाहते हैं, डीपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट्स के थ्रू समझना चाहते हैं with live images and interesting you know you know animations. तो आज ही ज्वाइन करें LIVE FOUNDATION BATCH 9 और कोड यूज कर सकते हैं डीप लाइव, जिसमें आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा विथ वन टू वन मेंटोरशिप। हम लोग daily mains answer writing by the way इसमें डिस्कस करते हैं और साथ साथ हम लोग डेली एमसीक्यूज भी सॉल्व कर रहे हैं, जो भी हमारे टॉपिक रेलिवेंट जो क्वेश्चंस हैं। इससे क्या होगा कि आपके जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आए हुए हैं या जो टॉपिक्स कवर्ड हुए हैं पीवाईक्यू में, वो सारे के सारे हम लोग एक साथ कर लेंगे ताकि आपको बाद में अलग से ना करना पड़े। और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने अपना ऑप्शनल डिसाइड नहीं किया है तो आप मेरे साथ सोशियोलॉजी के लिए जुड़ सकते हैं on StudyIQ platform using the code deep और डीप लाइव, जिसमें आपको इंस्टेंट डिस्काउंट, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है अभी दो दिनों के लिए। फटाफट इस ऑफर को ग्रैब करें, टेन तक ये भी वैलिड है। तो उसके अलावा आप में से बहुत सारे लोग मुझे कंटिन्यूसली मैसेज करते रहते हैं। You can reach out to me on Twitter और माई वेबसाइट dipanshu.com, जहां पे आपको सारे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक भी मिल जाएगा, जहां पे आप मुझसे बेहतर जुड़ सकते हैं इनकेस अगर आपके डाउट्स या क्वेरीज हों। तो पाकिस्तान और चाइना के रोल के बारे में ajit doval साहब ने कहा है कि भाई देखो, इंडिया और सेंट्रल एशियन कंट्रीज का एक बहुत कॉमन कंसर्न है, क्योंकि Central Asian countries generally peaceful countries है, वहां ऐसा कोई आप देखेंगे मेजर थ्रेट्स नहीं होते। जो जो भी थ्रेट है वो चाइना और पाकिस्तान से ही है और वो इंडिया और सेंट्रल एशिया दोनों के लिए कॉमन चीज है। In fact Central Asian countries are even aware of the Pakistan support जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को वो देता रहा रहा है, और उसका लिंक अगर हम देखें to the various terrorist organisation and group जैसे लाइक जैश ए मोहम्मद, लश्कर तोयबा। और इंडिया और सेंट्रल एशियन नेशंस की अगर हम बात करें, उनका अप्रोच भी ऑलमोस्ट सिमिलर रहा है कि उन्हें पता है कि भाई फंडिंग जब तक नहीं रोकी जाएगी, जो रेडिकलाइजेशन का थ्रेट अगर नहीं रोका जाएगा तब तक ये चलता रहेगा। In fact mentioning of this cross border terrorism as a reference to Pakistan support and various terror groups which have been targeting India अपने आप में एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है। एंड इनफैक्ट इस मीटिंग में यह भी बोला जा रहा है कि जितना जल्दी हो सके अर्ली अडॉप्शन हो यूएन का जो comprehensive कन्वेंशन है ऑन इंटरनेशनल टेररिज्म, ताकि इस चीज को हम और इफेक्टिवली डील कर सके। अब इसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि ये क्या कन्वेंशन है, उसको लेके क्यों नहीं अभी तक अडॉप्शन इसका किया गया है। तो सवाल ये उठता है कि अब ये इस समय ajit doval साहब का स्टेटमेंट की टाइमिंग को हम कैसे परसीव कर सकते हैं। वेल, इंडिया सेंट्रल एशिया अगर हम देखेंगे, पहले भी कंटिन्यूस मीटिंग होती रही है। 2021 में इंडिया ने एक रीजनल डायलॉग होल्ड किया था फॉर द सिचुएशन ऑफ सिचुएशन जो भी अफगानिस्तान में थी विथ डिफरेंट एनएसएज, उसमें भी आए थे, उसमें रशिया भी इन्वॉल्व था, ईरान भी था, जितनी भी कंसर्न पार्टीज हैं। And we have been a part of Heart of Asia Istanbul process, जो कि अफगानिस्तान में ऑन जो ऑनगोइंग प्रोसेस एंड एफर्ट्स हैं फॉर अ पीसफुल कंट्री, उसको ये जो है बेसिकली ऑगमेंट करता है। साथ साथ जैसा आप जानते हैं कि हम लोग सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ जुड़े हुए हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भी।
इनफैक्ट ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कोट एंड कोट, अगर ajit doval साहब की बात मैं एग्जैक्टली आपको कम्युनिकेट करूं तो उन्होंने बोला है the misuse of new and emerging technology, arms and drugs trafficking using terrorist proxies for cross border terrorism, abuse of cyber space, spreading disinformation and unmanned aerial vehicles like drones. जैसा कि हम न्यूज में देखते रहते हैं, पाकिस्तान ड्रोन से ड्रग डिलीवरी कर रहा है, ड्रोन भेज रहा है, उससे अटैक करवा रहा है, साइबर वॉरफेयर चल रहा है, ड्रग्स ट्रैफिकिंग हो रही है, कैटल ट्रैफिकिंग हो रही है, human trafficking across the border. ये सारे तरीके अगर आप देखेंगे डिस्टेबलाइज करने का एक तरीका है और फंडिंग जो है टेरर फाइनेंसिंग जो ग्रुप्स हैं उनको एक्टिवेट करने का तरीका है। और फाइनेंशियल सपोर्ट इसीलिए जो है वो लाइफ ब्लड है, जान है किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को रन करने के लिए, जिसमें पाकिस्तान और उनका आका जो है चाइना उनको सपोर्ट करता है। अब सेंट्रल एशिया की अगर हम बात करें तो इंडिया सेंट्रल एशिया के रिलेशन सदियों से जुड़े हुए हैं, till the ancient silk route से अगर हम देखें, इनफैक्ट मुगल्स और उनके पहले जितने भी हमारे यहाँ जो लोग आते थे खाइबर बोलन पास होते वो सेंट्रल एशिया का रूट लेके आते थे। इनफैक्ट इवन आर्यंस को भी लेके एक थ्योरी है कि आर्यंस जो है वो सेंट्रल एशिया से ही आए थे। तो सोर्सेज की अगर हम बात माने तो कनेक्टिविटी, इकोनॉमिक रिलेशंस, जैसे कि नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर, ठीक है, चाबहार के थ्रू, ये बहुत बड़ी प्रायोरिटी है इंडिया के लिए और सेंट्रल एशिया के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ से कनेक्ट करेगा ईरान होते हुए, it will also go to Afghanistan. Afghanistan क्योंकि लैंडलॉक्ड है तो उनके पास कोई पोर्ट का एक्सेस नहीं है, चाबहार से कनेक्टिविटी मिलेगी and then it will be connected to Central Asia, Russia and we can reach out to the market in England and Europe. तो ये बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो इंडिया को इकोनॉमिकली और बेहतर तरीके से इंटीग्रेट करेगा टू यूरोपियन इकोनॉमी। और साथ साथ जैसा कि हम देखें अशगाबाद जो ट्रांसपोर्ट अग्रीमेंट हुआ है, ये जैसे वहां पे ग्वादर, अगर आप देखेंगे ग्वादर में सीपेक पोर्ट एंड होता है, चाबहार पोर्ट उसके जस्ट बगल में है, 80 किलोमीटर की दूरी पे है। इससे हम जाहिदान होते हुए we can reach Afghanistan through this garland highway, जो कि जरंज देलाराम हाईवे भी कहते हैं। ये पूरा का पूरा आप देखेंगे मज़ार शरीफ से लेके हेरात प्रोविंस ऑफ अफगानिस्तान को कनेक्ट करता है। और यहाँ से रिसेंटली अभी अफगानिस्तान को इंडिया ने वीट भी भेजा था जो चाबहार पे लैंड किया था। तो इंडिया हेविली इन्वेस्ट कर रहा है अफगानिस्तान में, हमेशा से अच्छे रिलेशंस रहे हैं, हिस्टोरिक रिलेशंस रहे हैं, सपोर्ट ही किया है इंडिया ने हमेशा अफगानिस्तान का। बट ये बीच में जो एक पाकिस्तान है इसकी वजह से रिलेशन हमेशा खराब हो जाते हैं। तो बड़ा ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, एम्बिशियस अगर आप देखेंगे टारगेट्स हैं। इनफैक्ट सेंट्रल एशिया के साथ हमेशा से हमारे रिलेशन जो है बहुत अच्छे रहे हैं। और अगर हम अपने इन्वेस्टमेंट्स या हमारे कनेक्ट की बात करें या फुटप्रिंट की बात करें तो चाहे वो उज्बेकिस्तान में माइनिंग प्रोजेक्ट हो, तुर्केनिस, तुर्कमेनिस्तान में अगर हम देखें जो तापी पाइपलाइन है, तुर्कमेनिस्तान अफगानिस्तान पा, पा, पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन जो कि अभी डिले चल रही है, चाहे वो कजाकिस्तान से यूरेनियम की बात हो, चाहे वो तजिकिस्तान में हाइड्रो पावर की बात हो, और किर्गिस्तान में defence cooperation. In fact Kyrgyzstan India के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और तजिकिस्तान, ये दो इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं। वो अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्यों इतना सिग्निफिकेंस है इंडिया का सेंट्रल एशिया में।
साथ साथ एससीओ में ये सारे कंट्रीज हमारे साथ मिलकर काम करते हैं with Afghanistan, Belarus, Iran and Mongolia as observer states. अब अगर हम स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की बात करें इस एरिया की, तो इंडिया का इकलौता airbase controlled by Indian Air Force is outside India, जो कहां पे वो है आईनी एयरबेस, ठीक है, इट्स इन तजिकिस्तान। और इसका सिग्निफिकेंस इसलिए है कि तजिकिस्तान के जो आईनी एयरबेस है इसको यूज किया जा सकता है। अगर कल को हमारे ऊपर पाकिस्तान हमला करता है तो हम दोनों जगह से इसको घेर सकते हैं यहाँ पे। और साथ साथ ये जो वाखान कॉरिडोर है, ठीक है, ये वाखान कॉरिडोर अफगानिस्तान को और चाइना के जिनजियांग प्रोविंस और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को कनेक्ट करता है। ये छोटा सा एरिया है लगभग साढ़े बारह किलोमीटर के आसपास। ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहीं से मैक्सिमम ट्रैफिकिंग होती है। तो यहाँ पे तजिकिस्तान अगर हम देखें, उज्बेकिस्तान कंट्रीज का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इंडिया को एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज मिला हुआ है क्योंकि तजिकिस्तान में आईनी एयरबेस और फारखोर एयरबेस नाम है, F A R K H O R, Farkhor airbase जो है ये इंडिया को एडवांटेज देता है यहाँ पे to attack from all the sides in case there is an attack from Pakistan या फिर उनके किसी भी एलाई या अगर आप देखें सपोर्टर का। तो फारखोर और आईनी एयरबेस इंडिया के, जहां पे आप देखेंगे सुखोई विमान और साथ साथ आपका सी वन थर्टी जे और अदर अदर आप देखें, आप इवन रफेल की भी अब हम देखेंगे कि रफेल भी वहां पे आ, खड़े रहते हैं। They are on stand by for any sort of attack which is happening. सीधे यहां से हमला होगा तो दोनों तरफ से घेर के पाकिस्तान का यहां पे घेराव किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि टेरर फंडिंग को लेके इतना इशू जो है पाकिस्तान के बारे में आप सुनते रहते होंगे, ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट, वो क्या होता है। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है वो कंटिन्यूअसली ऐसी कंट्रीज को मॉनिटर करती रहती है। तो उसमें अगर हम पाकिस्तान की एफएटीएफ हिस्ट्री देखें, 2008 में ग्रे लिस्ट में था, फिर बच गया, फिर 12 में था, फिर बच गया, फिर 2018 में था, 21 में था, फिर अभी ये ग्रे लिस्ट से फिर निकल गया है। तो अभी ब्लैक लिस्ट में कोरिया, नॉर्थ कोरिया और ईरान, ये दो कंट्रीज हैं जिनको, जिनके फाइनेंशियल सिस्टम्स को थोड़ा अभी कह सकते हो आपकी उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं। <clears throat> Pakistan is in grey list monitoring हो रही है apart from all of these countries, जहां पे लगता है कि मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे टेरर फंडिंग को सपोर्ट किया जा रहा है। तो पाकिस्तान का बड़ा ऑन एंड ऑफ रहा है और इसमें कहीं ना कहीं इंटरनेशनल कम्युनिटी के अगर आप देखेंगे एक इन्वॉल्वमेंट की भी कमी है, एक अग्रीमेंट की कमी है, क्योंकि जैसे हम बात कर रहे थे कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल टेररिज्म, ये 1996 में इंडिया ने ड्राफ्ट किया था, बट अभी तक ये अडॉप्ट नहीं किया गया है। इसमें बहुत सारे कंट्रीज जैसे कि आप देखेंगे वो इसको अग्री नहीं करते, तो एक इंटरनेशनल टेररिज्म के ऊपर कोई ढंग से कन्वेंशन बन नहीं पाया है। फाइनेंसिंग को लेके जरूर है, नौ दिसंबर 1999 में अडॉप्ट किया गया था जो international convention for suppression of financing of terrorism है, बट ये जो कॉम्प्रिहेंसिव कन्वेंशन है इस पे भारत काफी समय से चर्चा कर रहा है <clears throat> कि बाकी कंट्रीज भी इसको अडॉप्ट करें।
तो इस पे कंसेंसस नहीं बन पा रहा है क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज जो है वो पाकिस्तान और चाइना के दबाव में या चाइना के मेजर दबाव में इसको अडॉप्ट नहीं होने दे रही हैं। तो ये कुछ कंसर्न है जिसकी वजह से आप देखेंगे टेररिज्म अभी भी एक ग्लोबल कंसर्न है, specially for India and Afghanistan and आसपास की नेबरिंग कंट्रीज में, जिसको रिजॉल्व करने की कोशिश इस एनएसए सेंट्रल एशिया मीट में फर्स्ट एवर जो इंडिया में हो रही है उसमें करने की कोशिश की जा रही है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड इंफॉर्मेशन के साथ साथ आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, जो सक्सेस इन Prelims प्रोग्राम है जो आपको डीप लाइव कोड यूज करने पे मिल जाएगा, जहां पे हम लोग comprehensive तरीके से Prelims ओरिएंटेड टॉपिक्स को पढ़ेंगे लाइव क्लास में along with current affairs, 3500 MCQs plus mentoring. तो ये सारी चीजें अलॉन्ग विद पीडीएफ नोट्स मिलेगी इस कोर्स के अंदर। आज ही एनरोल करें S I P, S I P plus. मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में। टिल नेक्स्ट टाइम ऐसे ही पढ़ते रहिए। जय हिंद दोस्तों।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।